Hello everyone, I am Priya and welcome back to Management Plus. आज के इस video lecture में हम पढ़ने वाले हैं methods of remunerating labour के बारे में। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है, बट हाँ पूरा का पूरा अच्छा खासा पोर्शन आपका कवर होने वाला है, इसलिए फोकस करके देखिएगा ज़रूर। इसमें हम देखेंगे timerate system को, पीस वेज सिस्टम को, इंसेंटिव प्लान्स को। incentiveplan के भी कुछ टाइप्स हम पढ़ने वाले हैं, जैसे कि Halsey premium plan, Rowan premium plan, Taylor differential piece rate system, साथ ही साथ gantt bonus plan. इस पूरे वीडियो में हम इन सारे पोर्शंस को कवर करेंगे। कोशिश करूंगी वीडियो थोड़ी सी छोटी हो जाए, लेकिन हाँ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स तो पढ़ाने हैं ना। चलो सबसे पहले शुरू करते हैं timerate system से। देखो timerate system जो होता है ना, उसमें जो वेज पेमेंट किया जाता है वर्कर को, वो अकॉर्डिंग टू टाइम किया जाता है। जितने देर उन्होंने वर्क किया उसके अनुसार उनको वेज दिया जाता है। मतलब या तो आवरली दिया जाएगा, डेली बेसिस पे दिया जाएगा, वीकली बेसिस पे दिया जाएगा या मंथली बेसिस पे दिया जाएगा। आप लोग काफी फैमिलियर होंगे, आप सभी के यहाँ कंस्ट्रक्शन का काम आता है, तो आपके पापा या मम्मी लेबर्स को, प्लम्बर को, सफाई कर्मचारी को मंगवाते हैं। तो या तो वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होते हैं कि भाई मेरे से पांच हजार रुपये ले लो, दस हजार रुपये ले लो और इस काम को पूरा कर दो, ऐसा होता है। एक होता है कि डेली बेसिस के लेबर होते हैं, उनको दिन खत्म होने के बाद काम के पैसे मिलते हैं। तो ये वही वाले हैं। timerate system मतलब एक टाइम, जितने टाइम तक आपने काम किया उसके हिसाब से आपको वेज दिया जाएगा। अगर या तो वो ऑर्गेनाइजेशन पे डिपेंड करता है कि वो घंटे के बेसिस पे पे करता है, डेली के बेसिस पे पे करता है, वीक के बेसिस पे पे करता है कि मंथली बेसिस पे पे करता है। जितने देर काम करोगे उतना पेमेंट मिलेगा। ठीक है। In this system no consideration is given to the quantity and quality of work done. यहाँ पे क्वांटिटी को मेन फोकस नहीं किया जाता, बेसिकली क्वालिटी को फोकस किया जाता है। इस मेथड में क्वालिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। When payment is made on hourly basis, total wages payable are calculated as. अब देखो एक एग्जांपल देख लेते हैं कि सपोज करो कि एक जगह पे आवरली पेमेंट किया जा रहा है वर्कर को, तो कैसे वेज निकालोगे? Wage equal to number of hour worked into rate per hour. जितने घंटे वर्कर काम किया उसको मल्टीप्लाई कर देंगे जिस रेट से आप पर आवर पे पे कर रहे हो। एग्जाम्पल देख लो, एक वर्कर को पे किया जा रहा है रुपीज सेवन पॉइंट फाइव जीरो, यानी कि साढ़े सात रुपए पर घंटे के, है ना। अब वो आठ घंटे डेली वर्क कर रहा है, एक दिन में आठ घंटे काम कर रहा है, तो कैसे निकालोगे? Seven point five multiplied by eight rupees sixty. एक दिन में आठ घंटे काम करके साढ़े सात रुपए के हिसाब से उस वर्कर को साठ रुपए मिले।
तो इस तरीके से काम होता है timerate system में। मतलब जितने देर काम करोगे और जितने घंटे के हिसाब से पेमेंट बनेगा उसको मल्टीप्लाई कर देंगे और वर्कर को दे देंगे। ये सबसे oldest method of wage payment system है। क्लियर है? अब ये सुटेबल किन किन ऑर्गेनाइजेशन पे है ये देख लीजिए। तो सबसे पहला कि ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जहां पे क्वांटिटी नहीं क्वालिटी इंपॉर्टेंट हो, जैसे कि टेलरिंग। आप टेलर के पास जाते हो तो वहां पे ज्यादा से ज्यादा कपड़े सिल करके दे देगा तो वो फोकस होगा क्या? नहीं, कितना अच्छा आप टेलरिंग का काम करते हो वो इंपॉर्टेंट है। तो जहां पे क्वालिटी मायने रखती है वहां पे आप इस सिस्टम को यूज कर सकते हो, वेज सिस्टम को यूज कर सकते हो। नेक्स्ट है जहां पे आउटपुट क्वांटिटी फॉर्म में मेजर नहीं किया जा सकता। आप कितना काम कर रहे हो इसको आप डिजिटल वे में मेजर नहीं कर सकते, जैसे कि वॉचमैन की ड्यूटी, क्लीनर की ड्यूटी, स्वीपर की ड्यूटी। अब उन्होंने कितना काम किया वो तो आप नंबर में नहीं काउंट कर सकते, लेकिन कितने घंटे काम किया वो आप कर सकते हो। फिर where output is beyond the control of the worker, जैसे अब ऐसे कुछ जगह जहां पे बहुत सारे प्रोसेस से गुजरता है आपका प्रोडक्ट, तो बहुत सारे प्रोसेस, जैसे स्टील बनाने का काम है तो बहुत सारे प्रोसेस से गुजर करके फाइनल स्टील बनता है, सीमेंट बनाना, केमिकल बनाना, तो टेक्सटाइल मतलब कपड़े बनाना, तो बहुत सारे प्रोसेस होते हैं। तो वर्कर के पास ये कंट्रोल नहीं है कि आपका जो आउटपुट है वो कितना और कितने समय में बनेगा, क्योंकि वो पूरे प्रोसेस में जितने वर्कर हैं उन सब पे डिपेंड करता है आपका आउटपुट। तो ऐसे जगह पे जहां पे जो काम होता है उसमें बहुत सारे प्रोसेस इंक्लूडेड होते हैं, ऐसी इंडस्ट्रीज, वहां पे आप इस मेथड ऑफ रेम्यूनरेशन को यूज कर सकते हैं। Where work is being done on a small scale, जहां पे काम स्मॉल स्केल पे हो रहा हो और जहां ज्यादा क्लोज सुपरविजन की जरूरत हो, ज्यादा काम नहीं हो रहा है, स्मॉल वर्क ही हो रहा है लेकिन काफी महीन वाला काम हो रहा है वहां पे। Where the worker is a learner और एन अप्रेंटिस, जहां पे वर्कर क्या होंगे, लर्नर होंगे, या जहां पे अप्रेंटिस का वर्क हो रहा होगा। अब देख लीजिए, हम यहाँ पे एडवांटेजेस देख लेते हैं। तो एडवांटेजेस में फर्स्ट है सिंप्लिसिटी। देखो ये काफी सिंपल मेथड है, सिंपल टू कैलकुलेट है और easy to understand by the worker है। कैलकुलेशन बहुत सिंपल है और वर्कर इसको बहुत इजीली समझ लेते हैं। अब यहाँ पे दूसरा पॉइंट आता है सिक्योरिटी टू वर्कर। देखो यहाँ पे क्या है ना कि भाई लाइट चला जाए, मशीन खराब हो जाए, कोई भी रीजन हो, अगर वर्कर आपके पास बैठा हुआ है काम करने के लिए तो आपको उसको पैसे देने ही होंगे। आपके यहाँ काम करने के लिए कोई लेबर आता है और आपके पास उस समय रॉ मटेरियल अवेलेबल नहीं है, सपोज सीमेंट अवेलेबल नहीं है, ईंट अवेलेबल नहीं है, तो उससे वर्कर को क्या, उसको तो पैसे मिल ही जाएंगे ना। वो शाम हो गया तो शाम के आपके डेली बेसिस पे अगर आप उसको पैसे दे रहे हो तो भले आप उससे काम कराओ या नहीं कराओ, उसको पैसे आपको देने होंगे। तो कहीं ना कहीं ये वर्कर के ख्याल से सिक्योरिटी होती है, उनको एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी आती है, भाई कुछ भी हो जाए, पावर फेल हो जाए, सामान खत्म हो जाए, लेकिन मेरे पैसे तो मुझे मिलेंगे ही मिलेंगे। अब यहाँ पे क्वालिटी ऑफ वर्क ज्यादा होता है, वर्क की क्वालिटी काफी अच्छी होती है क्योंकि यहाँ पे क्वांटिटी के कंपैरिजन में क्वालिटी को ज्यादा वेट दिया जाता है, है ना। मेन कंसंट्रेशन होता है, workers can concentrate on quality of good produce, क्योंकि भाई वो लोग भी तो थोड़ा टाइम ज्यादा काटते हैं ना, तो टाइम ज्यादा काटेंगे तो कोई भी काम महीने से करेंगे तो क्वालिटी तो अच्छी होगी ही होगी। अब नेक्स्ट है इकोनॉमिकल। ये इस मेथड में क्या होता है, इसका जो डेली बेसिस का जो वर्कर का रिकॉर्ड रखना होता है वो ज्यादा टफ नहीं होता, इसलिए किसी स्पेशलिस्ट क्लरिकल की वर्क की जरूरत नहीं होती है इसको रिकॉर्ड करने के लिए, कोई खास इसमें मेहनत नहीं है। तो जिस वजह से क्लरिकल कॉस्ट जो है ना वो सेव हो जाता है कंपनी का, तो क्लरिकल कॉस्ट सेव हो जाता है तो इकोनॉमिकल होता है। और एक और रीजन से ही इकोनॉमिकल होता है क्योंकि लोग बहुत आराम से धीरे धीरे काम करते हैं, बहुत सहम सहम के काम करते हैं, तो जो मश-, प्लांट एंड मशीनरीज हैं वो भी डैमेज होने से बचती हैं। अगर आप बहुत स्पीडली काम करोगे तो आपके जो मशीनरीज हैं, जो एसेट्स हैं वो काफ़ी वेस्ट होंगे, उनका डैमेज होगा। तो यहाँ पे तो आराम से काम किया जा रहा है तो काफ़ी डैमेज होने से बच जाएगा। नेक्स्ट है accept, uh, accepted by trade unions. This method is favoured by trade union. Trade union भी इस मेथड को बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। क्यों पसंद करते हैं? क्योंकि ये सभी लोगों को एक जैसा ट्रीट करता है। आप इफिशियंट वर्कर हैं या इनएफिशिएंट वर्कर हैं, दोनों ही एक समान है, दोनों को एक घंटे का साढ़े सात रुपया या आठ रुपया ही मिल रहा है, तो आप इफिशियंट हैं तो भी उतना ही मिलेगा, इनएफिशिएंट है तो भी आपको उतना ही मिलेगा। Unity in labour, no hard line of distinction is drawn between an efficient and inefficient worker on the basis of production. अब कोई अंतर नहीं किया जा रहा, ना तो एफिशिएंट वाले को ज्यादा दिया जा रहा, ना इनएफिशिएंट वाले को कम दिया जा रहा। तो कहीं ना कहीं लेबर में क्या आ जाता है, यूनिटी आ जाती है, एक यूनिटी की फीलिंग को प्रमोशन मिलता है यहाँ पे। अब इसके डिसएडवांटेजेस देख लीजिए। यहाँ पे लैक ऑफ इंसेंटिव, भाई जो बंदा ज्यादा अच्छे से काम कर रहा है, इफिशियंट वे में काम कर रहा है, उसको किसी तरह का कोई बोनस या कोई, अ, एक्स्ट्रा इंसेंटिव नहीं दिया जा रहा, जिस वजह से वो डीमोटिवेट हो सकता है कि मुझे भी उतना ही पे किया जा रहा है जितना इनएफिशिएंट वर्कर को पे किया जा रहा है। नेक्स्ट है लोअर प्रोडक्शन। अब भाई डेली बेसिस पे काम करेगा, डेली बेसिस पे उसको पेमेंट दिया जाएगा, तो कहीं ना कहीं वो क्या करेगा, अपने वर्क को स्लो कर देगा, कम काम करेंगे, ज्यादा दिन तक टाइम पास करेंगे, है ना, तो जिस वजह से लोअर प्रोडक्शन हो सकता है। मोर सुपरविजन, इस मेथड में क्या होता है ना कि सुपरविजन बहुत कड़ा होना का, होने का जरूरत है। क्यों? क्योंकि वर्कर्स जो होते हैं वो टाइम को वेस्ट बहुत ज्यादा करते हैं, तो कहीं ना कहीं एक एडिशनल खर्चा आ जाता है सुपरवाइजर को अपॉइंट करने का।
नेक्स्ट है आइडल टाइम। इस मेथड में क्या होता है कि वर्कर्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हैं, तो जो कंपनी का जो आइडल टाइम होता है यानी खाली समय, वो ज़्यादा देखने को मिलता है। ज़्यादातर वर्कर्स खाली वेले घूमते फिरते हैं। कॉस्टिंग की डिफिकल्टी हो जाती है। From costing point of view it create difficulties in the calculation of labour cost per unit because the output is quite fluctuating. अब देखो यहाँ पे कॉस्टिंग की थोड़ी डिफिकल्टी क्या होती है कि आपको ये फाइंड आउट करना प्रॉब्लम हो जाता है कि पर यूनिट कॉस्ट आप कैसे रखोगे। यानी कि अगर आप यहाँ पे तो आप जो आउटपुट बन गया तो आउटपुट बनने में पता नहीं कितने लेबर कॉस्ट लग गया, कितना ओवरहेड लग गया, ये थोड़ा सा फाइंड आउट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इसलिए आप गुड का जो फाइनल प्राइस तय करना होता है उसमें थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। ओवरऑल कॉस्ट कितना निकला उसको फाइंड आउट करने में डिफिकल्टी हो जाती है अगर आप इस मेथड से Remuneration पे कर रहे हो तो। It make worker lazy and dull. भाई इस मेथड को अडॉप्ट करोगे तो जितने भी वर्कर हैं आपके वो बिल्कुल ही लेजी और डल होते जाएंगे, क्योंकि वो ज्यादा से ज्यादा चाहते हैं कि हम आराम करें, वर्क को ज्यादा से ज्यादा अवॉइड करते रहें। देखो नेक्स्ट जो हमारा मेथड है वो है पीस वेज सिस्टम। इस मेथड में क्या होता है, वर्कर्स को जो पेमेंट दिया जाता है वो proportion to their work done दिया जाता है। मींस वो जितना काम करेंगे उसके अकॉर्डिंग उनको पेमेंट मिलेगा। हमने timerate system में क्या देखा कि जितने देर तक वर्कर काम करेंगे, जितने टाइम तक वर्कर काम करेंगे उनको उसके अकॉर्डिंग पेमेंट मिलेगा। एक दिन काम करेंगे तो एक दिन का, एक घंटे तो एक घंटे का, मतलब उस बेसिस पे उनको पेमेंट दिया जाता, टाइम के बेसिस पे पेमेंट दिया जाता था। यहाँ पे जितना ज्यादा वर्क करेंगे उतना ज्यादा वो कमाएंगे, जितना वर्क करेंगे उतना वो कमाएंगे। तो अगर नहीं समझ में आ रहा होगा रुक जाओ, अभी समझ में आ जाएगा। तो ये जैसे एग्जाम्पल देख लो। अब सपोज करो कि एक साबुन बनाने की कंपनी है, तो अगर हम टाइम रेट की बात करें तो साबुन बनाने की कंपनी कैसे पे करेगी? एक वर्कर काम कर रहा है तो वो जितने दिन काम करेगा या जितने घंटे काम करेगा उसके हिसाब से उसको पेमेंट देगी according to time rate system. लेकिन पीस वेज सिस्टम में क्या करेगी कि उसको नंबर ऑफ साबुन बनाने पे पेमेंट करेगी, एक साबुन बनाने का कॉस्ट फिक्स कर देगी और उसको टारगेट दे देगी कि एक हफ्ते में तुमको 100 साबुन बनाना है। तो अब एक साबुन का कीमत अगर 2 रुपया है तो तुम्हें 100 साबुन बनाने हैं एक हफ्ते में। अब अगर तुम बना लेते हो तो तुमको 100 इंटू टू दे दिया जाएगा। यही होता है पीस वेज सिस्टम। देखो एग्जाम्पल देख लो। If the rate per unit is rupees five, suppose करो साबुन बनाने का कीमत क्या है 5 रुपया, अगर वर्कर एक साबुन बनाता है तो उसको 5 रुपया दिया जाएगा। और कहा जाता है कि भाई वर्कर तुमको एक हफ्ते में 100 साबुन बनाने हैं, एक साबुन के 5 रुपए देंगे, तुम्हें 100 साबुन एक हफ्ते में बना लेने हैं।
तो पूरे हफ्ते में वो कितना कमा लेगा अगर बना लेता है तो पांच सौ रुपए। क्योंकि यहाँ पे पीस वेज सिस्टम का मतलब है जितने पीस तुम बनाओगे, जितने क्वांटिटी, जितने यूनिट बनाओगे उतना तुमको पैसा दिया जाएगा। एक पीस का कीमत पांच रुपया, अगर सौ पीस एक हफ्ते में तुम बना लेते हो तो पांच सौ रुपया तुमको हफ्ते का मिल जाएगा। क्लियर है? अब देखो means what, the worker is paid for the total unit manufactured. Total unit जितना वो मैन्युफैक्चर करेगा उतना उसको पेमेंट दिया जाएगा। मींस ये सिस्टम क्या है, रिजल्ट ओरिएंटेड टाइप का सिस्टम है। जितना ज्यादा आउटपुट करोगे उतना ज्यादा कमाओगे। अगर इसका फॉर्मूला देखोगे कि कैसे टोटल अर्निंग कैलकुलेट करते हैं तो unit manufactured into rate per unit. Next देखो सुटेबिलिटी, कहाँ कहाँ सुटेबल है, तो जहां पे वर्कर के आउटपुट को आप मेजर कर सकते हो। timerate system में क्या था, जैसे वॉचमैन हो गया, कुक हो गया, सफाई कर्मचारी हो गया, तो उसके आप आउटपुट को मेजर नहीं कर सकते, कितना यूनिट वो काम किया उसको आप मेजर नहीं कर सकते। लेकिन आप जब, अ, ये पीस वेज सिस्टम की बात करते हो तो वो वहीं पे एप्लीकेबल होगा जहां पे वर्कर के आउटपुट को आप मेजर कर सकते हो। क्लियर है, कितने यूनिट वो प्रोड्यूस किया। Next, where production is standardise and repetitive in nature, जहां पे प्रोडक्शन का कोई खास स्टैंडर्ड फिक्स किया हुआ हो, कितने टाइम में खत्म करना, स्टैंडर्ड टाइम फिक्स किया हुआ हो, स्टैंडर्ड मेथड फिक्स किया हुआ हो, है ना, और जो ओवरलैपिंग है वो ना हो काम के करने के दौरान, तो ऐसे इंस्टीट्यूशंस में इस तरीके के Remuneration सिस्टम को यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्या है, जहां पे कंटिन्यूअस मैक्सिमम प्रोडक्शन का एम हो, ऐसा ऑर्गेनाइजेशन जिसका एम ही है कि ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन हो सके और कंटिन्यूअस बेसिस पे हो सके, वहां पे आप इसको यूज करोगे। नेक्स्ट है where worker continue at same job for a long period of time. अब एक ही तरीके का साबुन वर्कर सालों साल से उस जगह पे बना रहा हो, कोई डेविएशन कोई इनोवेशन नहीं आ रहा हो, सेम ही काम, एक ही तरीके का काम सालों साल से चलता आ रहा हो, वहां पे आप पीस वेज सिस्टम का इस्तेमाल करोगे। नेक्स्ट, जहां पे स्टैंडर्ड टाइम जो रिक्वायर्ड होता है किसी काम को करने के लिए वो पहले से एक्यूरेटली मेजर्ड हो। मैंने यहाँ पे बताया ना कि स्टैंडर्डाइज्ड होना चाहिए सब कुछ, ज-, जो भी एक स्टैंडर्ड मेथड, स्टैंडर्ड टाइम, सब कुछ पहले से एक्यूरेटली मेजर्ड हो, ऐसे इंस्टीट्यूशंस में आप, अ, पीस वेज सिस्टम को यूज कर सकते हो एज रेम्यूनरेटिंग मेथड। नेक्स्ट आपका है एडवांटेजेस।
एडवांटेजेस में फर्स्ट क्या है, incentive to efficient worker. यहाँ पे क्या होता है, वर्कर्स को इफिशियंट वर्कर को इंसेंटिव मिल जाता है। मींस कि जो ज्यादा इफिशियंट है वो ज्यादा पैसे कमाएंगे, जो लेस इफिशियंट है वो कम कमाएंगे। हमारे टाइम रेट में क्या होता था, सबको बराबर था, एक घंटे जो इफिशियंट वाला भी ज्यादा काम करके एक घंटा बिताया, कम काम करके एक घंटा बिताया, सबको घंटे के हिसाब से ही पैसा मिलता था। लेकिन यहाँ पे क्या है, जो ज्यादा एफिशिएंट है उसको ज्यादा पैसे मिलेंगे, वो ज्यादा नंबर ऑफ यूनिट प्रोड्यूस कर लेगा। नेक्स्ट क्या है, इंक्रीज इन प्रोडक्शन। यहाँ पे क्या होता है, सारे वर्कर्स चाहते हैं कि वो ज्यादा से ज्यादा प्रोड्यूस कर सके ताकि वो ज्यादा से ज्यादा वेजेस अर्न कर सके, जिस वजह से ऑर्गेनाइजेशन का प्रोडक्शन इंक्रीज हो जाता है। डिक्रीज इन सुपरविजन, इस मेथड में स्ट्रिक्ट सुपरविजन की कोई खास जरूरत नहीं होती क्योंकि वर्कर खुद ही इंटरेस्टेड होते हैं आउटपुट को मैक्सिमाइज करने में, क्योंकि जितना ज्यादा आउटपुट वो बनाएंगे उतना ज्यादा उनकी अर्निंग होगी, इसलिए वो खुद ही मोटिवेटेड होते हैं। नेक्स्ट है equitable wages. This system is more equitable in comparison to time rate system because wages are paid according to the efficiency of each worker. यहाँ पे बिल्कुल ही जस्टिफाइड वेज दिया जा रहा है, ऐसा नहीं है कि किसी के साथ बुरा किया जा रहा है, क्योंकि आप ज्यादा एफिशिएंट हैं आप ज्यादा कमाएंगे, कम एफिशिएंट हैं आप कम कमाएंगे, इसमें किसी तरह की कोई पार्शियलिटी नहीं होती। सिंपल और इजी होता है, समझना भी आसान है और इसको कैलकुलेट करना भी आसान है। Simplifies costing. Under this method wages are paid at, uh, paid at a rate per unit. It simplifies cost ascertainment because labor cost per unit is known in advance. अब देखो यहाँ पे जो पर, uh, ओवरहेड कॉस्ट जब आप निकालते हो कि एक यूनिट को प्रोड्यूस करने में कितना पैसा लगा, तो वो बहुत सिंपल हो जाता है निकालना। वही चीज जब timerate system में हम निकालते थे तो वो बहुत दिक्कत होता था कि भाई पर यूनिट हमारा लेबर चार्ज कितना लगा, वो बहुत मुश्किल हो जाता था निकालना। लेकिन यहाँ पे पर यूनिट हमारा लेबर चार्ज कितना लगा वो बहुत आराम से पता है। अगर एक साबुन को बनाने में पांच रुपया एक लेबर लग रहा है तो आपको बहुत अच्छे से पता चल जाएगा कि पर यूनिट सोप बनाने में हमारा labour charge, total labour charge कितना लगा। नेक्स्ट है decrease cost. On account of increase in production fixed cost unit is reduced resulting in higher profit. भाई फिक्स्ड कॉस्ट प्राइस आप रख दे रहे हो, है ना, इतना तो आपको बनाना ही बनाना है एक यूनिट का, तो इससे क्या हो जाता है, आपका प्रोडक्शन का जो कॉस्ट होता है, ओवरऑल प्रोडक्शन कॉस्ट डिक्रीज हो जाता है, क्योंकि आपका जो लेबर कॉस्ट है वो तो फिक्स प्राइस पे बना रहा है पर यूनिट, तो बाकी जो आपका जो वेरिएबल कॉस्ट है वो तो आपका यहाँ पे फिक्स्ड नेचर का होने लगा है, तो बाकी जो फिक्स कॉस्ट होगा वहां पे आपकी सेविंग हो जाएगी, जिस वजह से आपका पर यूनिट कॉस्ट क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। कॉस्ट पर यूनिट डिक्रीज होगा तो रिजल्ट क्या आएगा, हायर प्रॉफिट। नेक्स्ट है आपका डिसएडवांटेजेस।
डिसएडवांटेज में फर्स्ट क्या है, लैक ऑफ सिक्योर्ड वेज। यहाँ पे वेजेस की कोई गारंटी नहीं है या फिर मिनिमम वेज हर वर्कर को मिलेगा इसकी भी कोई गारंटी नहीं है। If a worker is not able to complete his allotted work in a day due to any reason, he is paid less amount of wages. Thus the under this method earning of worker are uncertain. Worker की अर्निंग जो है बिल्कुल भी सर्टेन नहीं है। अगर आप किसी भी कारणवश अपने टारगेट को अचीव नहीं करते तो आपको लेस वेजेस मिलेगा। जितना यूनिट प्रोड्यूस करोगे उतना ही मिलेगा। ऐसा नहीं है कि एक हफ्ते में सौ यूनिट का टारगेट था, सौ यूनिट आपने कर लिया तो सौ यूनिट के बराबर ही मिलेगा, दो पचास किया तो पचास के बराबर ही मिलेगा। तो सिक्योरिटी नहीं है, अनसर्टेन है बिल्कुल। नेक्स्ट है inferior quality of the product. इस मेथड में क्या हो सकता है कि वर्कर ज्यादा क्वांटिटी पे फोकस करते हैं, ना कि क्वालिटी पे फोकस करते हैं। तो अगर ज्यादा क्वांटिटी पे फोकस करेंगे तो जिससे का, इसके कारण क्या होगा कि जो गुड्स प्रोड्यूस किए जाएंगे वो इंफीरियर क्वालिटी के हो सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा क्वालिटी कंट्रोल करने की जरूरत आ जाती है। नेक्स्ट आपका है injurious to health of worker. ज्यादा एफर्ट लगाएंगे, बहुत एक्सेसिवली और बहुत ही ज्यादा स्पीड से काम करेंगे तो हो सकता है कि उनके मेंटल और फिजिकल हेल्थ के लिए ये ठीक नहीं हो। अब जैसे हमने देखा था आपके timerate system में कि लोग बहुत आराम से काम करते थे तो वहां पे इक्विपमेंट और मशीनरीज का मिसयूज नहीं होता था। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, एक्स्ट्रा वेज कमाने के चक्कर में लोग बहुत ज्यादा स्पीड से काम करेंगे। लोग ग्रीडी हो गए ना, तो बहुत स्पीडली काम करेंगे। वो ऑर्गेनाइजेशन के मिसयूज के बारे में नहीं सोचेंगे, वो बस अपने वेजेस के बारे में सोचेंगे। इस वजह से प्लांट एंड मशीनरी का डैमेज भी हो सकता है। नेक्स्ट है अनसुटेबल इन सर्टेन केसेस। कुछ केसेस में ये सुटेबल नहीं है where the work is of artistic and refined nature. अब आर्टिस्टिक वर्क करना, अगर आपको पोर्ट्रेट बनाना है, पेंटिंग बनानी है, आप कुछ महीन वाले चीज प्रोड्यूस करते हो जहां पे बहुत ज्यादा कलाकारी की जरूरत है, उस केस में ऐसा वेज सिस्टम एप्लीकेबल नहीं होगा, वो सूट ही नहीं करता, महीन कामों के लिए सूट नहीं करता। नेक्स्ट है difficulties in fixing piece rate. Per unit cost क्या होगा ये डिटरमाइन करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि टाइम, टाइम इसके लिए आपको जरूरी है कि आप एक्यूरेटली टाइम को स्टडी करो और एक स्टैंडर्डाइज टाइम पता लगाओ कि एक स्टैंडर्ड टाइम क्या हो सकता है, उसी हिसाब से आपको पर यूनिट कॉस्ट देना है। नेक्स्ट क्या है, अपोज्ड बाय ट्रेड यूनियन। ये ट्रेड यूनियन के तरफ से अपोज किया जाता है। क्यों किया जाता है? It create inequality in the wage of system. ये वर्कर को एक जैसा वेज और सर्टेन वेज नहीं देता, इसलिए ट्रेड यूनियन इसको अपोज करते हैं। जो स्लो वर्कर हैं, जो इनएफिशिएंट वर्कर हैं, उनको काफी जेलसी हो जाती है अपने को वर्कर से, तो थोड़ा बहुत कोऑपरेशन का भी इशू आ जाता है। देखो थर्ड देखते हैं incentiveplan. ये जो incentiveplan है ना, ये time rate system और piece rate system का कॉम्बिनेशन है। मींस हमने पहले जो दोनों वीडियोस देख, वीडियोस में देखा time rate system और piece rate system, उसमें कुछ मेरिट्स भी थी और कुछ डीमेरिट्स भी थी। तो incentiveplan ने क्या अटेम्प्ट किया कि इनके सारे मेरिट्स को वो कंबाइंड कर ले। जैसे time rate system का क्या मेरिट लिया गया कि एक fix rate of income workers को दिया गया, यानी कि चाहे वो आवरली बेसिस पे दिया जाए, वीकली बेसिस पे दिया जाए, मंथली बेसिस पे दिया जाए, तो वो एक फिक्स रेट ऑफ इनकम उनको दिया गया। ये time rate system का मेरिट लिया गया। piece rate system का क्या मेरिट लिया गया कि जो एफिशिएंट वर्कर थे उनको ज्यादा प्रोवाइड किया गया। क्या प्रोवाइड किया गया? ज्यादा पैसे प्रोवाइड किए गए, ज्यादा दिया गया उनको इंसेंटिव के रूप में, कुछ बोनस प्रोवाइड किया गया आपके जो फिक्स रेट थे उनसे ज्यादा। तो क्यों दिया गया? क्योंकि वो इफिशियंट थे। जो अनइफिशियंट थे उनको कोई पेनल्टी नहीं लगाई गई, सिर्फ इफिशियंट वालों को ज्यादा पैसा दिया गया। क्लियर है? तो इन दोनों को कंबाइंड फॉर्म में बनाया गया और वो प्लान कौन सा था? incentiveplan। अब सपोज करो कि एक जैसे हमने ऊपर देखा ना साबुन बनाने की कंपनी थी, तो उसने क्या किया कि एक दिन में वो सात रुपए, सॉरी पांच रुपए दे रहा था। एक दिन में जितना भी काम करोगे पर डे आपको पांच रुपए दिया जाएगा। तो incentiveplan में पर डे उसको पांच रुपया वर्कर को दिया जा रहा था, लेकिन अगर पर डे का टारगेट भी दिया जा रहा था कि अगर एक दिन में तुम दस साबुन बना लेते हो तो दो रुपया हम पर साबुन एक्स्ट्रा देंगे, है ना, दो रुपए तुमको ज्यादा दिए जाएँगे। तो अब अगर वो दस साबुन एक दिन में बना लिया तो पांच रुपया तो दिन का उसका फिक्स ही है, लेकिन अगर वो टारगेट अचीव कर लिया तो उस पांच रुपए के ऊपर भी उसको दो रुपए मिल जाते थे टारगेट अचीव करने के लिए। वो दो रुपया उसका इंसेंटिव होता था, उसका बोनस होता था। तो वो वही लोग अचीव कर पाते थे जो कि एफिशिएंट होते थे। लेकिन ऐसा नहीं था कि जो इनएफिशिएंट होते थे उनको जीरो पैसा मिलता था, नहीं, उनको भी पांच रुपया मिलता था। लेकिन जो, जो इफेक्टिव होते थे, जो इफिशिएंट वर्कर होते थे, उनको उनसे ज्यादा पैसा मिलता था। ठीक है, तो इसका प्राइमरी पर्पस क्या था incentiveplan का? To induce a worker to produce more to earn a higher wage. इस तरीके से वर्कर की मेंटेलिटी बनाएं कि भाई ज्यादा से ज्यादा प्रोड्यूस करोगे तो तुमको ज्यादा से ज्यादा हायर वेज प्रोवाइड किया जाएगा। Naturally producing more in the same period of time should result in higher wage for the worker. एक ही टाइम में अगर जो नॉर्मल, अ, प्रोडक्शन होता था उससे अगर हायर प्रोडक्शन कोई करेगा तो ऑब्वियस सी बात है उसको हायर वेज तो आपको देना ही चाहिए।
अब क्योंकि because of greater number of unit produce, ज्यादा से ज्यादा यूनिट प्रोड्यूस हो रहा है, तो आपका जो कॉस्ट पर यूनिट, जो कॉस्ट पर यूनिट कॉस्ट जो होगा ना, वो आपका क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि आप उतने ही फिक्स कॉस्ट में ज्यादा से ज्यादा यूनिट प्रोड्यूस कर रहे हो, मतलब कि आपका पर यूनिट कॉस्ट रिड्यूस हो रहा है, जिससे आपकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ सकती है। नेक्स्ट देखिए इसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है, वर्कर की प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना। दूसरा, वर्कर्स को एडिशनल Remuneration प्रोवाइड करना। किन वर्कर को, जो एफिशिएंट वर्कर हैं उनके, उनको हायर और एडिशनल Remuneration प्रोवाइड करना। अब लेबर टर्नओवर को रिड्यूस करना। लेबर टर्नओवर का मतलब कि जो लेबर आपके पास आए हैं वो कहीं दूसरे जगह फिर काम करने के लिए नहीं जाएं, क्योंकि आप एक फिक्स अमाउंट दे रहे हो, दैट मीन्स कि वेज की सिक्योरिटी है लेबर्स को। सिक्योरिटी के साथ साथ अगर वो एफिशिएंट हैं तो वो ज़्यादा से ज़्यादा कमा सकते हैं, लेकिन कभी बाई चांस अगर इनएफिशिएंट हो गए तो ऐसा नहीं है कि पैसे नहीं मिल रहे, जिस वजह से लेबर का जो टर्नओवर होता है सिक्योरिटी की वजह से कम होता है। और अगर लेबर टर्नओवर कम होगा तो आपका लेबर फोर्स जो है ना वो काफी लॉयल लेबर फोर्स तैयार होता है। साथ ही साथ ज्यादा पैसे मिलते हैं तो वर्कर का मोरल काफी हाई होता है। वो फिक्स तो वो कमा ही लेते हैं, चाहते हैं कि हम ज्यादा से ज्यादा अर्न कर सकें, ज्यादा से ज्यादा बोनस कमा सकें, जिस वजह से वो हमेशा अच्छे हाई मोरल में रहते हैं, ज्यादा से ज्यादा काम करना चाहते हैं। इंक्रीज हो जाता है आपका प्रोडक्शन। क्यों, कैसे इंक्रीज होता है? क्योंकि आपके वर्कर की प्रोडक्टिविटी काफी इंप्रूव हो जाती है। नेक्स्ट है जो फिक्स ओवरहेड होता है, क्योंकि आप जो फिक्स ओवरहेड रखे हुए हो तो अगर आप ज्यादा यूनिट प्रोड्यूस करोगे तो आपका कॉस्ट पर यूनिट जो होता है वो डिक्रीज कर जाता है। नेक्स्ट है सुटेबिलिटी, कहाँ कहाँ सुटेबल है, तो ऐसे ऑर्गेनाइजेशन में सुटेबल है जहां पे प्रॉपर टाइम, मोशन और आ, सारी स्टडी अच्छे से की जाती है। मीन्स की जो साइंटिफिकली सारे काम किए जाते हैं, काम को करने से पहले टाइम स्टडी की जाए, मोशन स्टडी की जाए, फटीग स्टडी की जाए, एक proper standard time, standard output पहले से फिक्स किया जाए कि इतने टाइम में इस काम को कंप्लीट करना, ये इसका स्टैंडर्ड टाइम है। और एक स्टैंडर्ड आउटपुट की एक लेबर एक दिन में कितना यूनिट प्रोड्यूस कर सकता है, एक स्टैंडर्ड लेबर, ना ज्यादा तेज ना ज्यादा कम, एक स्टैंडर्ड कितना आउटपुट हो सकता है, एक स्टैंडर्ड कितना टाइम लग सकता है किसी काम को करने के लिए। Those industry where overhead charge are considerable, जहां पे ओवरहेड चार्जेस क्या होते हैं, कंसिडरेबल होते हैं। अगर आप ज्यादा प्रोड्यूस कर दोगे यूनिट तो आपका जो पर यूनिट कॉस्ट होगा वो अपने आप ही रिड्यूस हो जाएगा। ऐसे दो जगहों पे आप इस तरह के प्लान को यूज कर सकते हो, सुटेबल होता है। अब देखिए नेक्स्ट है एडवांटेजेस।
The workers are assured of their time rate, day rate of wages, whether they attain the standard और नॉट. एक एडवांटेज क्या है कि वर्कर का जो फिक्स प्राइस है, जो फिक्स वेज है, चाहे वो डे के बेसिस पे हो या मंथ के बेसिस पे हो या वीक के बेसिस पे हो, वो फिक्स है, चाहे आप अपने टारगेट को अचीव करो या ना करो। नेक्स्ट है इनएफिशिएंसी इज नॉट पेनलाइज्ड। अगर आप टारगेट अचीव नहीं करते तो ऐसा नहीं है कि वर्कर के पैसे कट जाएंगे, तो वर्कर के पैसे नहीं कटेंगे तो एक फिक्स प्राइस तो उनको मिल रहा है, अगर वो टारगेट अचीव कर लेंगे तो ज्यादा मिलेगा, तो किसी तरह की कोई पेनल्टी नहीं होती चाहे वो स्टैंडर्ड अचीव करें या ना करें। अगर एफिशिएंट हुए तो उनको रिवॉर्ड दिया जाता है, मींस कि जो वर्कर हाईली एफिशिएंट, एफिशिएंट है उनको बोनस दिया जाता है in addition to their time wage, means time wage के ऊपर भी उनको एडिशनल बोनस मिलता है। Incentive is given to worker to increase their productivity. क्यों दिया जाता है इंसेंटिव? ताकि वर्कर अपनी प्रोडक्टिविटी को ज्यादा से ज्यादा बढ़ा सके। Opportunity is given to worker to increase their earning by efficient work. उनको काफी अपॉर्चुनिटी दी जाती है, वर्कर को अपॉर्चुनिटी मिल जाती है कि वो ज्यादा से ज्यादा कमा सकें। पिछले दोनों जो, अ, सिस्टम हमने पढ़े थे वहां पे वर्कर को अपॉर्चुनिटी मिल, नहीं मिलती थी। अब, अब इफिशियंट वर्कर हैं तो भी उतना ही कमाएंगे, इनएफिशिएंट भी हैं तो भी उतना ही कमाएंगे। और दूसरे वाले में हमने देखा था कि फिक्स रेट फिक्स नहीं किया गया था, डेली बेसिस पे वर्कर को कुछ नहीं मिलता था। यहाँ पे दोनों ही मिल रहा है, एक फिक्स कमाई भी है और अगर ज्यादा काम कर लेते हो तो कमाई बढ़ भी जाएगी। ठीक है। It keep the labour force contented and thereby help to reduce labour turnover. भाई लेबर को काफी लॉयल बना देता है, अब आपको सारी सुविधाएं मिल रही हैं तो लेबर टर्नओवर होगा नहीं। नेक्स्ट है increase in production, production increase हो जाता है, साथ ही साथ जो कॉस्ट पर यूनिट होता है वो रिड्यूस हो जाता है। The gain और losses arises from the efficiency of worker are shared by both the employer and the employee. जो लॉस या गेन होता है जो वर्कर की एफिशिएंसी की वजह से, वो दोनों ही मिलकर शेयर करते हैं, एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दोनों। अगर एफिशिएंट वर्कर हैं, ज्यादा प्रोड्यूस कर गए तो वर्कर को भी फायदा और मैनेजमेंट को भी फायदा, नुकसान तो दोनों को नुकसान। चलिए अब डिसएडवांटेज देख लेते हैं। इंसेंटिव स्कीम जो होता है ना, can not be gained fully employed in concern where the overhead are less. जहां पे ओवरहेड काफी लेस है वहां पे इस सिस्टम को आप अप्लाई नहीं कर सकते। These scheme cannot be adopted in undertaking where proper standard cannot be fixed. अब जहां पे साइंटिफिकली सारे चीजों को देखा नहीं जाता, एनालिसिस नहीं की जाती, मींस टाइम स्टडी नहीं की जाती, मोशन स्टडी, फटीग स्टडी, इस तरीके की अच्छे तरीके से प्रॉपर स्टडी नहीं की जाती, स्टैंडर्ड फिक्स नहीं किया जाता, वहां पे आप इसको यूज नहीं कर सकते।
It is difficult to calculate the indirect labour under the common incentive plan. यहाँ पे आप इनडायरेक्ट लेबर को सही से कैलकुलेट नहीं कर सकते, जो डायरेक्टली प्रोडक्शन में लेबर इंक्लूडेड है ना, उन्हीं को आप कैलकुलेट कर सकते हो, उन्हीं के वर्क को कैलकुलेट कर सकते हो। These scheme require careful determination of standard time and standard output which involve additional work and expenditure. अब इस इस टाइप के प्लान को अडॉप्ट करने में सबसे बड़ा रोल क्या है कि आपको अच्छे से एनालिसिस करने की जरूरत है, क्योंकि ऐसे ही ऑर्गेनाइजेशन में ये अडॉप्ट ही किया जाता है जहां पे टाइम की स्टडी की जाए, मोशन की स्टडी की जाए और बहुत केयरफुल स्टडी की जाए। तो कहीं ना कहीं एक एडिशनल वर्क आपका बढ़ जाता है, साथ ही साथ खर्च भी बढ़ जाता है, एक्सपर्ट को लाना पड़ता है इस तरीके के स्टडी को करने के लिए। The bonus paid to worker under these scheme may not be proportionate to the improved effort or productivity of the worker. ठीक है, जो बोनस पे किया जाता है स्कीम के अंदर वो प्रोपोर्शनेट नहीं होता है जितना कि उनका एफर्ट और उनके, उनकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज करती है। The quality of product may suffer. जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है वो कहीं ना कहीं सफर हो जाती है, क्योंकि लोग क्या हैं, जो वर्कर है ना, वो जल्दी चाहते हैं कि हम टाइम को जितना ज्यादा बचा सकें, एक टाइम में जितना ज्यादा यूनिट प्रोड्यूस कर सके, तो कहीं ना कहीं क्वालिटी हैम्पर करती है। Once an incentive scheme is introduced, it will be very difficult to withdraw that scheme later. It become uneconomical. एक बार अगर आपने इस स्कीम को इंट्रोड्यूस कर दिया तो ये काफी डिफिकल्ट हो जाता है इससे बाहर आना, यानी विड्रॉ करना थोड़ा सा अनइकोनॉमिकल ये हो जाता है। अब halsey premium plan में क्या है ना कि minimum time wage is guaranteed to every worker, मतलब कि एक मिनिमम पैसा जो है ना, मिनिमम वेज है, वो सारे वर्कर को गारंटीड मिलता ही मिलता है। और एक स्टैंडर्ड टाइम फिक्स किया जाता है काम को कंप्लीट करने के लिए। अब ये स्टैंडर्ड टाइम जो फिक्स किया जाता है वो कैसे फिक्स किया जाता है? On the basis of past performance record, यानी कोई टाइम स्टडी करके आप स्टैंडर्ड टाइम फिक्स नहीं करते हो। जो इफिशियंट वर्कर, जो पहले के पास्ट के इफिशियंट वर्कर हुआ करते थे, उनके किए गए काम के बेसिस पे कि एक इफिशियंट वर्कर इस काम को कितने देर में कंप्लीट कर सकता है, एक टाइम निकाला जाता है, उसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड टाइम। मीन्स कि आप एक स्टैंडर्ड टाइम फिक्स किया जाता है, आपको इतने देर में इस काम को खत्म करना है, अगर आप नहीं भी कर पाते तो आपको एक फिक्स पैसा मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन अगर आप बताए गए स्टैंडर्ड टाइम से पहले काम को खत्म कर लेते हो तो आपको बोनस मिलेगा। क्लियर है? Means what? If a worker perform his job in less than the standard time, he is given bonus. But there is no penalty for performing the job in more than the standard time fixed. अगर कोई बंदा बहुत इनएफिशिएंट है और इस स्टैंडर्ड टाइम से ज्यादा में काम को खत्म करता है तो भी उसको पेनल्टी नहीं दी जाती। ऐसा नहीं है कि ज्यादा में खत्म किए तो आपको पेनल्टी लगेगी। जो एफिशिएंट वर्कर होंगे स्टैंडर्ड टाइम से पहले कर लेंगे, उनको हम बोनस देंगे, लेकिन पेनल्टी किसी पे भी नहीं लगाएंगे। अब एक देखिए, एक, एक एग्जाम्पल देखते हैं। मैं इस एग्जाम्पल के थ्रू नहीं जा रही, मैं आपको एक एग्जाम्पल बताती हूँ। सपोज करो कि कंपनी ने स्टैंडर्ड टाइम फिक्स कर दिया बारह घंटे का। स्टैंडर्ड टाइम है आपका बारह घंटा, और एक वर्कर जो है बारह घंटे में आपको काम खत्म कर देना है, और एक वर्कर आया वो आठ घंटे में ही उस काम को खत्म कर दिया। क्लियर है? बारह घंटा स्टैंडर्ड टाइम था, आठ घंटे में ही वो कंप्लीट कर दिया। तो जो रेट पर, रेट ऑफ वेज था, सपोज करो कि एक घंटे का नौ रुपया कंपनी दे रही थी, तो अब नियम अनुसार हम खत्म करना और काम करने का नहीं करते हैं, आठ घंटा वो वर्कर काम किया और नौ रुपया पर आवर का दाम हो रहा था, तो उसका मेन फिक्स प्राइस कितना हुआ? आठ घंटे काम किया नौ रुपए के हिसाब से, तो एट नाइन जा सेवेंटी टू, सेवेंटी टू रुपए तो वो कमाएगा ही कमाएगा फिक्स के अनुसार, क्योंकि उसने स्टैंडर्ड टाइम से चार घंटा पहले काम को कंप्लीट कर दिया। तो अब उसको जो बोनस मिलेगा, अब ये पता लगाना है कि ये बोनस कितना मिलेगा। तो हालसे ने कहा कि भाई ये जो बोनस दिया जाएगा ना, जितना टाइम उसने सेव किया उसका फिफ्टी परसेंट दिया जाएगा। मीन्स क्या कि अगर आप इसको बारह घंटे में करते तो आपको कितना रुपया और आता, चार घंटा आपका सेव हुआ, फोर मल्टीप्लाई बाई नाइन यानी थर्टी सिक्स रुपया आपको और आ सकता था, लेकिन आपने क्या कर दिया, उसको कम पैसे, कम टाइम में ही कंप्लीट कर दिया। तो और कितना टाइम आपने सेव किया, चार घंटे का, यानी बारह घंटे में करते तो ऑर्गेनाइजेशन को और छत्तीस रुपया देना होता, आपने कम ही टाइम में कंप्लीट कर दिया। तो अब आप जो काम किए आठ घंटे का उसका आपको सेवेंटी टू रुपया तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में जो थर्टी सिक्स रुपया बनता था उसका पचास परसेंट रुपया आपको ऊपर से दिया जाएगा बोनस के तौर पे, क्योंकि आपने काम को जल्दी कंप्लीट किया। क्लियर है? एक नॉर्मल बंदा जो बारह घंटे में उस काम को करता था, आपने उसको आठ घंटे में ही खत्म कर दिया, तो आपको बारह घंटे का प्राइस दिया जाएगा, लेकिन पूरा नहीं दिया जाएगा, फिफ्टी परसेंट दिया जाएगा। वो फिफ्टी परसेंट जो होगा वो आपका बोनस होगा। तो जो बंदा पहले सेवेंटी टू रुपीज कमाता नॉर्मल टाइम रेट के हिसाब से आठ घंटा काम करके, अब क्योंकि उसने जल्दी काम को खत्म किया तो उसको थर्टी सिक्स रुपया का फिफ्टी परसेंट मतलब कि अठारह रुपया उसको अलग से बोनस मिलेगा। जो पहले सेवेंटी टू रुपया कमा रहा था अब नाइन्टी रुपीज कमाएगा। ये था आपका halsey premium plan. क्लियर है?
अब देखिए एक इसका if however the worker produce, यहाँ पे छोड़िए इसको, अब यहाँ फीचर्स देख लेते हैं। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। फीचर्स देखिए, standard time of production is determined well in advance. क्या स्टैंडर्ड टाइम होगा वो पहले से एडवांस में आपको डिटरमाइन करना है, किस बेसिस पे, पास्ट परफॉर्मेंस के बेसिस पे। The worker who complete their work in less than standard time are paid the wages according to the standard rate. अब अगर टाइम से पहले कोई कंप्लीट कर लेता है उस काम को तो आप उसको स्टैंडर्ड रेट के अकॉर्डिंग पेमेंट करेंगे, है ना। जो बोनस दिया जाएगा वो किस बेसिस पे दिया जाएगा कि आपने कितना टाइम सेव किया as a worker. Standard rate जो होगा वो भी पहले से डिटरमाइंड होगा कि पर आवर आप कितने पैसे लोगों को दोगे वर्कर्स को। नेक्स्ट क्या है, the worker who complete their work within standard time are paid the wages at the standard rate. जिन्होंने within the standard time complete कर लिया उनको स्टैंडर्ड रेट के आप हिसाब से पैसे दे दोगे, है ना। और जो रेट ऑफ बोनस होगा वो क्या होगा, 50%, 33, 1/3 और 50%। रेट ऑफ बोनस आप 50% दोगे। जितना आपने टाइम सेव किया, जितना आपका पैसा बनता था उसका 50%। अगर आप 9 रुपए के हिसाब से काम कर रहे हो पर घंटे, आपने 4 घंटे सेव किए तो 9 रुपए के हिसाब से 4 घंटे का हो गया कितना, 36 रुपया। अब उसको 50% कर दो, वो आपका क्या हो गया, बोनस। ठीक है, अब देख लीजिए इसका मेरिट क्या है। Every worker get a guarantee minimum wage, सबको मिनिमम वेज तो मिलता ही है, जो एफिशिएंट है उनको बोनस मिलता है। काफी जस्टिफाइड सिस्टम है, ऐसा नहीं है कि किसी के साथ गलत हो रहा है किसी के साथ अच्छा हो रहा है, कोई बायसनेस नहीं हो रहा, इक्वल सबको मिल रहा है मिनिमम वेज। अब आप एफिशिएंट होंगे तो ज्यादा कमाएंगे। तो वर्कर्स क्या होते हैं, एनकरेज होते हैं ज्यादा से ज्यादा काम करने के लिए ऐसे सिस्टम में। मैक्सिमम यूटिलाइजेशन ऑफ टाइम हो जाता है। दूसरा, ये एम्प्लॉयर और वर्कर दोनों के लिए ही यूजफुल होता है। Under this system the worker are always fully satisfied. Worker हमेशा सेटिस्फाइड ही होते हैं क्योंकि उनको मिनिमम वेज तो मिल ही जाता अगर किसी कारण से उनकी एफिशिएंसी डाउन हुई तो। अगर एफिशिएंसी बढ़ गई तो और अच्छा है, सोने पे सुगंध है। चलो नेक्स्ट क्या है, this system is easy and convenient. बहुत ईजी और कन्वीनियंट सिस्टम है। ये एनकरेज करता है म्यूचुअल कोऑपरेशन को और कोऑर्डिनेशन को अमोंग एम्प्लॉयज, क्योंकि भाई ज्यादा जो हेट्रेट या फिर जेलसी वाली फीलिंग नहीं आती है, क्योंकि जो लोग जितना काम करेंगे उतना कमाएंगे, उसमें जलने वाली क्या बात है। यूनिटी ऑफ वर्कर के अगेंस्ट नहीं जाता क्योंकि ये कोऑपरेशन को बढ़ावा देता है। नेक्स्ट क्या है, इसकी डीमेरिट देख लीजिए। ये एडमिनिस्ट्रेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से सुटेबल नहीं है, एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क के लिए सुटेबल नहीं है, लेबर वर्क के लिए सुटेबल है। तो जो वेज पेमेंट है वो साइंटिफिक नहीं है, है ना। ये साइंटिफिकली आप वेज को पे नहीं कर रहे हो क्योंकि आप जो स्टैंडर्ड टाइम चूज कर रहे हो वो साइंटिफिक वे में एनालिसिस करके नहीं चूज कर रहे हो। The worker become ignorant of work due to the reason that they get the guarantee of minimum wage. हो सकता है कि वो अपनी एफिशिएंसी ज्यादा इंक्रीज ना करें क्योंकि उनको एक फिक्स अमाउंट तो मिल रहा है। Due to guarantee of minimum wage, it depend entirely upon the discretion of worker to do or do not do extra work. क्योंकि मिनिमम वेज मिल रहा है तो वर्कर कभी-कभी एक्स्ट्रा वर्क नहीं भी कर सकते हैं कि भाई अपना पैसा तो मिल ही रहा है, क्यों अपना इतना देह को खर्च किया जाए, है ना। As the worker do not get full benefit of the time saved by them, they do not get the due encouragement to produce more. क्योंकि भाई 50% ही मिल रहा है, जितना आप टाइम सेव कर रहे हो ना उसका 50% ही मिल रहा है, 100% आपको पैसा नहीं दिया जा रहा, तो कहीं ना कहीं लोगों को लगेगा कि फिर हम इतना क्यों मेहनत करने जाएं। क्लियर है? नेक्स्ट आपका है rowan premium plan. ये प्लान किसने दिया था? ये दिया हमारे जेम्स rowan ने। इस प्लान में क्या था, एक स्टैंडर्ड टाइम और एक standard rate of wage payment determine किया जाता था in the same manner as Halsey plan. जिस तरीके से हालसे प्लान में स्टैंडर्ड टाइम फिक्स किया जाता था और स्टैंडर्ड रेट फिक्स किया जाता था, ठीक उसी तरह से इसमें भी फिक्स किया जाता था। अब स्टैंडर्ड टाइम हमारे हालसे प्लान में कैसे किया जाता था? पास्ट परफॉर्मेंस के बेसिस पे। The worker who complete their work within standard time are paid the wage at standard rate, है ना। जो टाइम स्टैंडर्ड टाइम के अंदर ही खत्म कर लेते थे अपने काम को, उनको स्टैंडर्ड रेट से वेज पे किया जाता था। The worker who complete their work in less time than standard, uh, than standard are paid wages at the standard rate plus some bonus. अब जो समय से रहते हुए, समय के पहले अगर टाइम बचा लेते हैं कर काम को करने में, मतलब से टाइम को सेव कर लेते हैं, पहले ही काम कंप्लीट कर लेते हैं, उनको कुछ बोनस दिया जाएगा। अब ये बोनस कैसे दिया जाएगा, तो क्या होगा इसका formula, time save divided by standard time. Suppose करो पिछले एग्जांपल को ही ले लो कि आपने टाइम सेव कितना किया था, 4 घंटा, स्टैंडर्ड टाइम था हमारा 12 घंटा, है ना, और actual time taken into rate per hour. जितना आपने टाइम सेव किया, जितना ऑर्गेनाइजेशन ने स्टैंडर्ड टाइम बताया उसको डिवाइड कर दोगे, multiplied actual time taken rate per hour. इसका एग्जांपल देख लीजिए। सपोज कीजिए कि एक स्टैंडर्ड टाइम ऑर्गेनाइजेशन ने बताया 10 घंटे का और एक्चुअल टाइम कितना लगा, मतलब उस वर्कर को कितना लगा, 8 घंटे में उसने काम कंप्लीट कर लिया। 1 रुपया पर आवर के हिसाब से उसको रेट ऑफ वेज दिया जा रहा था। तो एक, एक रुपया पर आवर उसने 8 घंटा काम किया तो 8 घंटे का क्या मिलेगा, 8 रुपया। बोनस कैसे मिलेगा भाई, उसने कितना, अ, सेव किया टाइम, देखो यहाँ पे formula, Saved time divided by standard time था, है ना, तो उसने सेव कितना किया, दो घंटा, तो यहाँ दो देखो डिवाइडेड बाय टेन, यानी कि standard time, time save divided by standard time multiplied by actual time into rate of wages. कितना रुपया हो गया बोनस, वन पॉइंट सिक्स जीरो। पहले से आठ रुपया वो उसका फिक्स रेट था, आठ घंटा काम करके, अब टाइम के पहले कंप्लीट कर दिया तो उसको बोनस कितने रुपए का मिलेगा, एक रुपया साठ पैसे का। तो आठ प्लस एक रुपया साठ पैसा दैट इज नौ रुपया साठ पैसा, है ना सेम फॉर्मूला। ये देखो वही चीज यहाँ पे हमने प्रैक्टिकली देखा, जितना टाइम सेव करोगे उसके हिसाब से आपको बोनस मिलेगा, और जितने देर काम करोगे वो तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में जितना सेव करोगे ना उसका बोनस मिलेगा। टाइम के सेव करने का बोनस है यहाँ पे। अब देखो इसके फीचर्स देख लो। स्टैंडर्ड टाइम जो है वो आपको पहले से डिसाइड करना होता है इसमें। The worker who complete their work in more time than standard are also paid the wage according to the standard rate. अगर आपने यहाँ पे कितना था स्टैंडर्ड टाइम, यहाँ पे स्टैंडर्ड टाइम अगर दस घंटे है और किसी वर्कर ने ग्यारह घंटे में पे किया है, ग्यारह घंटे में काम को कंप्लीट किया है ना, तो उनको भी वेज स्टैंडर्ड रेट के अकॉर्डिंग ही पे किया जाएगा। Thus in this system also there is no provision of punishment for late completion of the work. अगर दस घंटे का स्टैंडर्ड टाइम है, किसी ने ग्यारह घंटे में कंप्लीट किया तो उसको ग्यारह घंटे के पैसे दिए जाएंगे। ऐसा नहीं है कि दस ही घंटे के पैसे दिए जाएंगे, ग्यारह घंटे के पैसे दिए जाएंगे, लेकिन कोई पनिशमेंट नहीं दी जाएगी। स्टैंडर्ड रेट भी पहले से फिक्स होना चाहिए और स्टैंडर्ड टाइम भी। The worker who complete their work within standard time are paid the wage according to the standard time. जो कंप्लीट करेंगे स्टैंडर्ड टाइम तक के अंदर अंदर उनको स्टैंडर्ड टाइम के अकॉर्डिंग ही पेमेंट दिया जाएगा। जो एफिशिएंट होंगे, जो टाइम को सेव करेंगे उनको बोनस मिलेगा, अगर नहीं करेंगे तो उनको पेनलाइज्ड नहीं किया जाएगा। The worker who complete their work before standard time उनको क्या मिलेगा, उनको स्टैंडर्ड रेट के साथ साथ बोनस भी मिलेगा। ठीक है, bonus is calculated in the ratio of time saved with standard time. Bonus कैसे कैलकुलेट करेंगे, time saved divided by standard time. देखो यहाँ पे था ना, कहाँ गया, रुको, ये चीज, ये जो है ना, ये तुम्हारा बोनस कैसे कैलकुलेट करते हैं, चलो देखो। अब देख लो merits. It checks over speeding because the worker cannot get bonus more than 25% of the standard time, है ना। ये थोड़ा सा ओवर स्पीड कर देता है चीजों को, वर्कर को काफी स्पीडली काम करने को मिलता है, ये वर्कर को काफी स्पीड मिला देता है। This method of incentive wage plan is based on scientific calculation. ये साइंटिफिक कैलकुलेशन के पे बेस्ड है, आप साइंटिफिकली सारे चीजों को कैलकुलेट कर रहे हो। The worker get higher bonus under this system.
आ, ये तुम्हारा जो halsey का प्लान था ना, उससे ज्यादा बोनस इस प्लान में लोगों को मिल जाता है। वहां पे क्या होता था, जितना टाइम सेव कर रहे हो उसका फिफ्टी परसेंट मिलता था, यहाँ तो फुल ऑन मिल रहा है ना। नेक्स्ट है तुम्हारा डीमेरिट क्या क्या है। Under this system, the bonus is always in decreasing proportion because as the time saved by worker goes on increasing, the time taken by him will be go on reducing. Bonus क्या है ना, कम होता चला जाएगा, जितना ज्यादा समय वो लेंगे उतना कम उनको बोनस मिलेगा। ये थोड़ा थोड़ा मुश्किल होता है अंडरस्टैंड करना वर्कर के द्वारा, क्योंकि वर्कर तो भाई उतने पढ़े लिखे होते नहीं है ना, तो थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। Due to decreasing proportion of bonus, the worker do not get due encouragement to work more and more under this system. क्योंकि बोनस जो है ना डिक्रीजिंग प्रोपोर्शन में जाता है, इसलिए वर्कर ज्यादा एनकरेज नहीं होते काम को करने के लिए ऐसे सिस्टम में। It may be possible under this system that the bonus of a very efficient worker and less efficient worker are same. कभी ना कभी ऐसा भी हो सकता है कि जो बोनस है ना वो इफिशिएंट और अनइफिशिएंट का सेम हो जाए, क्योंकि देखिए यहाँ पे ये नहीं है कि अगर आप स्टैंडर्ड टाइम के बाद खत्म करते हो तो भी आपको उतने का मिलेगा। अगर दस घंटे का स्टैंडर्ड टाइम आपका फिक्स कर दिया गया है और आप काम को बारह घंटे में कंप्लीट करते हो तो आप बारह घंटे का पेमेंट उठाओगे। एक रुपए के हिसाब से पर घंटा दिया जा रहा है और दस घंटे का स्टैंडर्ड टाइम है और आप बारह घंटे में कंप्लीट करते हो तो आप बारह रुपया उठाओगे। और अगर कोई आठ घंटे में भी खत्म कर लेता है और दो घंटा सेव कर लेता है तो वो भी नौ रुपया साठ पैसा ही उठाएगा। तो फिर एफिशिएंट और अनएफिशिएंट में क्या फर्क हो गया? ऐसा होना चाहिए था ना कि स्टैंडर्ड टाइम तक का ही आपको पैसा मिलेगा, उसके अगर आप ऊपर उठाते हो, टाइम लेते हो तो फिर आपको पैसे नहीं दिए जाएंगे। लेकिन यहाँ पे rowan में क्या हो रहा है कि आप जितना भी टाइम लगाओ आपको पर रेट के हिसाब से पैसा मिलेगा, लेकिन अगर आप सेव कर लोगे तो आपको बोनस मिलेगा। तो होशियार लोग तो बारह घंटे में खत्म करेंगे ना फिर। तो ये थोड़ा सा इसका ड्रॉबैक है। Due to guarantee of minimum wage the worker do not get due encouragement. Minimum wage तो फिक्स है, फिर ज्यादा एनकरेज नहीं होते वर्कर्स। अब देखिए नेक्स्ट है Taylor differential piece rate system. ये किसने इंट्रोड्यूस किया था? मिस्टर एफ डब्ल्यू टेलर ने। इस सिस्टम में क्या था? Standard time for every work is determined on the basis of time and motion study. भाई टेलर ने तो बहुत ज्यादा फोकस किया है टाइम एंड मोशन स्टडी पे, तो बाकी सब में तो पास्ट परफॉर्मेंस के बेसिस पे स्टैंडर्ड टाइम फिक्स करते थे, यहाँ पे टाइम एंड मोशन स्टडी को स्टडी करने के बाद करेंगे। Two rates of wages are determined as high rate and low rate. दो तरीके के वेज डिटरमाइन किए गए, एक हाई रेट और एक low rate. The worker who complete their work within the standard time और before the standard time are paid wages according to high rate. जो लोग स्टैंडर्ड टाइम तक में कंप्लीट कर लें या स्टैंडर्ड टाइम के पहले कंप्लीट कर लें वर्क को, उनको हाई रेट ऑफ वेज मिलेगा। दो तरीके के रेट फिक्स किए जाते थे।
एक हाई रेट और एक लो रेट। अब जो टाइम रहते कंप्लीट कर लें या टाइम पे कंप्लीट कर लें, उनको हाई रेट से पैसे दिए जाएंगे। The worker who complete their work in more than the standard time are paid the wage according to lower rate, है ना। अब जो लोग टाइम के बाद कंप्लीट करेंगे उनको लोअर रेट से पैसे दिए जाएंगे। क्लियर? देखिए इसका बेसिक फीचर देख लेते हैं। इसमें क्या है कि वर्कर जो कंप्लीट कर लेते हैं वर्क को more than the time, standard time are paid the wage at lower rate. दो तरीके के रेट है ना, lower rate and higher rate. तो जो पहले कंप्लीट कर लेंगे उनको लो रेट से पैसे मिलेंगे। अब सपोज कर लो कि एक काम को करने के लिए दस घंटे का स्टैंडर्ड टाइम फिक्स कर दिया गया, जो टाइम रहते कंप्लीट कर लेंगे उनको दस रुपये पर रेट, दस रुपये के हिसाब से पेमेंट दिया जाएगा। और अगर दस घंटे के बाद अगर कोई कंप्लीट करते हैं तो उनको नौ रुपये के हिसाब से पेमेंट दिया जाएगा। तो लोअर रेट हो जाएगा नौ रुपया और हायर रेट हो जाएगा दस रुपया। जितना एफिशिएंट रहेंगे उसके हिसाब से उनको पेमेंट दिया जाएगा। मीन्स कि जो वेज डिटरमाइन किया जाएगा वो दो तरीके से किया जाएगा, हायर रेट में और लोअर रेट में। स्टैंडर्ड टाइम इसमें पहले से डिटरमाइन किया जाता है। जो वर्कर वर्क को कंप्लीट कर लेंगे with in the standard time और बिफोर द स्टैंडर्ड टाइम उनको हाई रेट से पैसे मिलते हैं। अब इसको बेसिकली अच्छे से समझ लेते हैं कि एग्जाम्पल के थ्रू। देखो स्टैंडर्ड वर्क फिक्स कर लिया गया है दस यूनिट पर डे, एक दिन में आपको दस यूनिट प्रोड्यूस करना है, ये स्टैंडर्ड वर्क है। अगर आप एक दिन में दस यूनिट प्रोड्यूस कर लेते हो या दस यूनिट से ज़्यादा प्रोड्यूस कर लेते हो तो आपको हायर रेट ऑफ वेज मिलेगा। अगर हायर रेट एक रुपए के हिसाब से है तो आपको एक रुपया पर यूनिट मिलेगा, यानी आप दस रुपए कमाओगे। मीन्स कि दस कर लो या दस से अधिक कर लो तो आप हायर रेट के हिसाब से आपको पेमेंट दिया जाएगा, और अगर दस से कम करते हो तो आपको लोअर रेट से पेमेंट दिया जाएगा। क्लियर है? नेक्स्ट देख लीजिए इसके मेरिट्स। ये सिस्टम क्या करता है, रिड्यूस करता है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को। पर यूनिट कॉस्ट जो होता है ना वो रिड्यूस हो जाता है इस सिस्टम से। दूसरा क्या है, ये सिस्टम बेस्ड है scientific calculation, proper work and job standardisation पे, ठीक है ना। सारे कैलकुलेशन साइंटिफिक वे में होते हैं क्योंकि आप मोशन स्टडी कर रहे हो, टाइम स्टडी कर रहे हो, सब कुछ साइंटिफिक वे में एनालाइज कर रहे हो, उसके बाद सारे काम को कर रहे हो, तो साइंटिफिक कैलकुलेशन है। उसके साथ ही साथ नेक्स्ट क्या है, most important merit of this system are that it reward an efficient worker and penalise the inefficient worker. Efficient worker को रिवॉर्ड देता है और इनएफिशिएंट वर्कर को पेनल्टी देता है। अगर आप कम काम करेंगे तो आपको कम पैसे मिलेंगे, ज्यादा काम करेंगे ज्यादा पैसे मिलेंगे सेम वर्क के लिए। This system help in eliminating the worker who are quite inefficient because in the course of time they will get try to get the work elsewhere. अब यहाँ पे क्या होता है, उन वर्कर को एलिमिनेट किया जाता है जो इनएफिशिएंट हैं, क्योंकि टाइम रहते अगर आप काम कर देंगे तो आपको ज्यादा पैसे मिलेंगे, अगर आप इनएफिशिएंट हैं तो भाई आप ऑर्गेनाइजेशन छोड़िए, कहीं और देख लीजिए।
काफी इजी टू अंडरस्टैंड होता है और इजी टू कैलकुलेट होता है। अब इसके डीमेरिट्स देख लीजिए, डीमेरिट्स क्या हैं। इफ अगर आप स्टैंडर्ड वर्क को वर्कर कंप्लीट कर देते हैं less than its normal capacity, it cause great dissatisfaction among the worker. अगर आप स्टैंडर्ड वर्क कंप्लीट कर लेते हैं नॉर्मल कैपेसिटी से तो कहीं ना कहीं आपको डिससेटिस्फैक्शन होगा, यानी जो स्टैंडर्ड वर्क दिया गया आपके कैपेसिटी से कहीं कम है तो भी डिससेटिस्फैक्शन आपको होगा ना, भाई इससे ज़्यादा मेरी कैपेसिटी है लेकिन इससे कम स्टैंडर्ड दिया जा रहा है, मैं कम पैसे कमा रहा हूँ। The greatest demerit of this system is that it does not guarantee minimum wage. यहाँ पे मिनिमम वेज नहीं है, जितना काम करोगे उतने पैसे मिलेंगे। तो कहीं ना कहीं ये लेबर यूनियन के द्वारा अपोज किया जाने वाला सिस्टम है। This system classify the worker into two categories, दो कैटेगरी में बांट दिए हैं, एफिशिएंट वर्कर और इनएफिशिएंट वर्कर। ये सिस्टम क्या हेल्प करता है, एलिमिनेट कर देता है उन वर्कर को जो थोड़े बहुत भी इनएफिशिएंट है, because in the course of time they will try to get the work elsewhere. जो इनएफिशिएंट है उनको वो हटा देता है, तो कहीं ना कहीं आपके लेबर टर्नओवर के बढ़ने के चांसेस ज्यादा होते हैं। क्लियर है? नेक्स्ट आपका क्या है, gantt bonus plan. ये सिस्टम कौन इंट्रोड्यूस किया था, मिस्टर एच एल गैंट। इस सिस्टम में क्या था कि minimum amount of wage to be paid to the worker is determined. Minimum कितना दिया जाएगा वो डिटरमाइंड होता था पहले से। The, the worker who complete their work within standard और बिफोर स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड जितना फिक्स किया गया उतना या उससे कम उनमें जो अगर काम को खत्म कर देते हैं तो उनको क्या दिया जाता था, बोनस दिया जाता था। कितने का बोनस दिया जाता था, 25% ऑफ देयर वेज। एक फिक्स वेज फिक्स रहता था, पहले से डिटरमाइंड होता था। अगर स्टैंडर्ड के इतना या स्टैंडर्ड से कम टाइम में काम को वर्कर कंप्लीट कर देते थे तो उन वर्कर को 25% का बोनस दिया जाता था, यानी उनका जो वेज फिक्स किया गया है उसका 25% उनको बोनस के तौर पे दिया जाता था। रेट ऑफ बोनस क्या होता था, 33 1/3%। The worker who complete their work in more than standard time are also paid the wage determined earlier. Standard time से ज्यादा में भी जो खत्म करेंगे उनको जो वेज डिटरमाइन किया गया था पहले से उतना का पैसा दिया जाएगा, लेकिन अगर आप पहले खत्म कर लेते हैं तो जो आपका वेज था उससे 25 या 50% ज्यादा आपको बोनस के तौर पे मिलेगा। अब सपोज करो एक एग्जाम्पल से इसको समझ लेते हैं। स्टैंडर्ड वर्क जो है वो 20 यूनिट है। स्टैंडर्ड वर्क आपको कितना करना, 20 यूनिट करना है। स्टैंडर्ड टाइम दिया गया 8 घंटे में आपको 20 यूनिट बना लेना है। रेट ऑफ बोनस क्या है, 33 1/3, ठीक है। अब रेट ऑफ वेज क्या होगा, 50% पैसे पर आवर, 50 पैसे, सॉरी ये परसेंटेज आ गया, 50 पैसे per hour. Rate of bonus है 50%, ठीक है।
If a worker produce 20 unit in 8 hour, अगर स्टैंडर्ड टाइम, स्टैंडर्ड वर्क को स्टैंडर्ड टाइम में कोई वर्कर कंप्लीट कर लेता है तो उसका वेज क्या हो जाएगा, 4 रुपया। And he will also get a bonus at rate of thirty three one by three which will be rupees one point three three. इस इतना उसका जो वेज हो गया यानी 4 रुपया, 4 रुपया का 25% अगर उसको मिल जाता है, thirty three one by three percent मिल जाता है, तो उसका कुल पैसा कितना हो जाएगा बोनस का, 1.33। तो फिर उसका टोटल वेज क्या हो जाएगा, 5.33। On the other hand if he produce less than 20 unit in 8 hour he will get 4 as his wage. अब देखो अगर आप 20 यूनिट को 8 घंटे में खत्म कर लेते हो तो आपको बोनस मिल रहा है thirty three one by three percent का, यानी आपका जो, अ, मतलब पैसे आप कमा रहे हो उसका thirty three one by three percent आपको बोनस के तौर पे मिल रहा है। अगर आप नहीं कम पहले खत्म कर लेते, इसके बाद खत्म करोगे तो बस ये बोनस नहीं मिलेगा, लेकिन जो फिक्स अमाउंट पैसे आपको दिए जा रहे हैं 50 पैसा पर आवर, वो मिलेगा ही मिलेगा। क्लियर है? तो अब देखो इसके मेरिट्स क्या हैं। तो पहला है this system is easy to understand and calculate. भाई ये सारे वाले में मेरिट लिख देना, सब में यही आता है। This system encourage the worker to complete their work in standard time. ये वर्कर को एनकरेज करता है कि वो स्टैंडर्ड टाइम में कंप्लीट करें वर्क को। This system is usual from, uh, useful from the point of view of the employer also because it causes economy in the cost of production. ये एम्प्लॉयर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी अच्छा है क्योंकि इकोनॉमिकल है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन के एंगल से। नेक्स्ट देखिए, under this system a foreman और supervisor also get bonus in proportion to the bonus earned by his worker. इसमें अगर जिस सुपरवाइजर के अंदर जो वर्कर आता है और अगर वो, अ, इफिशियंट है, वो बोनस कमाता है, तो उसके सुपरवाइजर को भी बोनस दिया जाता है। तो कहीं ना कहीं ये हारमोनियस रिलेशनशिप क्रिएट करता है लेबर और कैपिटल के बीच में कि भाई मेरे अगर वर्कर अच्छे से काम करेगा तो सुपरवाइजर को भी बोनस दिया जाएगा उसका कुछ परसेंटेज, तो सुपरवाइजर भी अच्छे से काम करेगा, वर्कर भी अच्छे से काम करेगा। इस सिस्टम में क्या होता है, worker get a guarantee of minimum wage. यहाँ पे गारंटी है मिनिमम वेज का। सारे में अभी तक जितना भी हमने पढ़ा ना उसमें सारे में हमारा क्या है, गारंटी है, बस एक में नहीं है, किसमें, टेलर में। नेक्स्ट देखिए क्या है, demerit. The worker does not bother for more work because they get a guarantee for minimum wage. Minimum wage तो मिल ही रहा है, क्यों ज्यादा शरीर पे आफत लेने के लिए कोई जाएगा, है ना। ये लेबर यूनियन के अगेंस्ट होता है, लेबर यूनियन के इंटरेस्ट में नहीं होता, इसलिए लेबर यूनियन इसके अगेंस्ट में होते हैं। ये स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस काफी अगर हाई रह गया तो कहीं ना कहीं वर्कर में डिससेटिस्फैक्शन आ सकता है। स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस जो है वो काफी हाई रहना चाहिए इसमें।
है ना। This system classify the worker into two categories, दो कैटेगरी में बांट दे रहा है, इफिशियंट और inefficient. So that's all about today's video. अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, मैं काफी एफर्ट लगा रही हूँ, है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे ट्यून, बाय बाय।